जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में समझा कि अधिकार अंश क्या होते हैं, इनका निर्गमन किस प्रकार होता है तथा अधिकार मूल्य आदि इन सब का निर्धारण किस प्रकार किया जाता है, तो उसी कॉन्सेप्ट को और क्लियर करने के लिए आज हम लोग उससे संबंधित क्या करेंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू हमारा दिया है कि सारांश कंपनी लिमिटेड अपने अंशधारियों को दस अंशों के लिए चार अंश देने का प्रस्ताव रखती है। अंश का निर्गमन मूल्य सौ रुपये प्रति अंश है और बाजार मूल्य एक सौ बीस रुपये प्रति अंश है। अधिकार का मूल्य निर्धारित करना है। यहाँ पर हमें अधिकार का मूल्य निकालना है, जिसका फॉर्मूला हम आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं। तो आइए इसको भी हम लोग देख लेते हैं कि इसका अधिकार मूल्य कितना आएगा। तो थर्टी टू हमारा क्वेश्चन नंबर है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ऊपर ही फॉर्मूला लिखा हुआ है अधिकार मूल्य निकालने का, तो हम लोग इसी फॉर्मूले पे रख करके अपना इसका आंसर निकालेंगे। तो जैसे ही सबसे पहले न्यू share हम लोग देखते हैं, न्यू share कितना है, तो दस अंशों के लिए चार अंश देने का प्रस्ताव कर रही है कंपनी, यानी कि कितना न्यू share है, चार, ठीक है, ये न्यू share हो गया अपॉन टोटल share, यानी कि ओल्ड प्लस न्यू, तो कितने दस अंशों के लिए वो चार अंश चाहिए, तो दस अंश पुराने प्लस चार अंश नए, ये हो गया। फिर इंटू करेंगे market price of old one share, यानी कि जो बाजार मूल्य है उसे लिखेंगे, तो बाजार मूल्य कितना है, एक सौ बीस रुपये है, और इसमें से माइनस करेंगे जो नए share का निर्गमन मूल्य है सौ रुपये इसे, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा क्या हो जाएगा, ये फोर अपॉन फोर्टीन और ये हो गया आपका ट्वेंटी, ठीक है। इसको हम लोग और सॉल्व करेंगे तो ये होगा फोर्टी अपॉन सेवन, यानी कि आपका अधिकार मूल्य जो आएगा वो फाइव पॉइंट सेवन वन आएगा। ये अधिकार का मूल्य आएगा। बस इतना ही हमें इस क्वेश्चन में करना था। बस हमें क्या करना है, फॉर्मूले पे जो हमारा दिया हुआ है क्वेश्चन में उसी हिसाब से प्राइस को रखते जाना है, हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक। तो ये तो अधिकार का मूल्य था। अब इससे संबंधित एंट्री किस प्रकार होती है वो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो जैसा कि क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि धनवर्षा लिमिटेड की पूर्णदत्त निर्गमित पूंजी सौ रुपये वाले चार लाख समता अंश हैं। कंपनी ने अपने वर्तमान अंशधारियों को एक अंश के लिए एक अधिकार अंश देने का विकल्प दिया है। अधिकार अंश बीस रुपये प्रति अंश प्रब्याजी पर निर्गमित किए गए हैं और राशि निम्न प्रकार दिए थी। तो अंश पूंजी जो है वो आवेदन पे पचास रुपये प्रति अंश माना गया गया है और आवंटन पे भी पचास रुपये मांगा गया है। जो प्रीमियम की राशि है, जो टोटल बीस रुपये प्रीमियम का है, जिसमें से कि दस रुपये आवेदन के साथ प्रीमियम लिया गया और दस रुपये आवंटन के साथ प्रीमियम लिया गया, यानी कि इन दो कॉल में ही देखिए आप टोटल करिए तो पचास पचास सौ रुपये और ये बीस रुपये प्रीमियम का, यानी कि एक सौ बीस रुपये टोटल जो अंश का है ये दो कॉल में ही पूरे कर लिए जा रहे हैं। इसके बाद है सभी अंशधारियों ने अधिकार अंश ले लिए। तीन सौ अंशों के धारक एक अंशधारी ने संपूर्ण राशि का भुगतान प्रार्थना पत्र के साथ कर दिया। दूसरा अंशधारी जिसके पास दो सौ अंश थे आवंटन की राशि का भुगतान नहीं कर सका है। बाद में इसके अंशों का हरण कर लिया गया है। हरण किए गए अंशों को बीस हज़ार रुपये में पूर्ण दत्त मानते हुए पुनर्निर्गमित कर दिया गया और जनरल की प्रविष्टियाँ करना है। तो ये इस क्वेश्चन में अधिकार अंशों का निर्गमन हुआ है, साथ ही में कॉल इन एडवांस यानी कि एडवांस में भी हमें पैसा मिला और कॉल इन एरियर यानी कि बकाया राशि भी यहाँ पर हुई है, साथ में उसका हरण और पुनर्निर्गमन भी हुआ है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छे से समझने लायक है। तो आइए देख लेते हैं कि इसका हम लोग लेखा कैसे करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर जनरल एंट्री होगी आवेदन राशि प्राप्त होने की। देखिए यहाँ पर बोला है कि एक अंश के बदले में एक अधिकार अंश का निर्गमन हुआ है, तो सिंपल सा यहाँ पे हमें कोई भी अंश का कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। सिंपल सा एक अंश के बदले में एक अधिकार अंश का निर्गमन हुआ है, यानी कि जिस अंशधारी के पास पहले से एक अंश है उसको एक अधिकार अंश का निर्गमन किया जाएगा। अधिकार अंश मतलब कि वही समता अंश का निर्गमन किया जाएगा। तो हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि उसका जो एंट्री होता है उसमें कोई भी अलग से कुछ अलग नहीं है, सब पहले जैसा ही होगा। तो अधिकार अंश का निर्गमन हुआ है जिसमें कि पचास रुपये आवेदन पर पचास रुपये आवंटन में प्रीमियम के साथ मांगे गए हैं। तो बस हम लोग जैसे पहले एंट्री करते आए हैं वैसे ही हमें यहाँ पर भी करना। तो क्या करेंगे, सबसे पहले आवेदन राशि प्राप्त होने की एंट्री करेंगे। तो एंट्री क्या हो जाएगी, बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू अधिकार अंश है, भले नाम नहीं लिखा है कि समता अंश या नहीं, अधिकतर मेनली ये समता अंश ही होते हैं, इसलिए इन्हें हम लोग लिखेंगे to equity share application account. ठीक, ये एंट्री हो जाएगी सिंपल से, जैसे हम लोग पहले से करते आए हैं। तो देखिए कितने अंश है टोटल, तो चार लाख अंश हैं। ठीक है, और कितने रुपए की दर से, तो पचास रुपये आवेदन का और दस रुपये प्रीमियम का, टोटल कितना मिलेगा हमें साठ रुपये की दर से, तो कितना हो जाएगा दो करोड़ चालीस लाख रुपए। सॉरी, यहाँ पर बोला है क्वेश्चन में कि एक तीन सौ अंश का धारक था जिसने कि क्या किया है, अपने प्रार्थना पत्र की राशि के साथ ही पूरी राशि का भुगतान कर दिया। तो प्रार्थना पत्र यानी कि आवेदन की राशि के साथ उसने पूरी राशि का भुगतान कर दिया। पूरी राशि में क्या है, नेक्स्ट कॉल जो है वो आवंटन का है और आवंटन पे साठ रुपये मांगा गया और इस पर साठ रुपये मांगा गया। तो यहाँ पर कॉल इन एडवांस का भी केस है, तो यहाँ पर हो जाएगा टू कॉल इन एडवांस, ये भी हम लोग यहाँ पर दिखाएंगे। तो कितना दिखाएंगे, तो तीन सौ अंश का धारक है, उसने अपनी पूरी राशि का भुगतान इस यहीं पर जो है शेयर एप्लीकेशन के साथ ही कर दिया। तो साठ रुपये तो उसके इसमें ही मिक्स होंगे शेयर एप्लीकेशन में, बाकी साठ रुपये जो और बच रहे हैं उसको हम लोग कॉल इन एडवांस में दिखाएंगे। ठीक है, आप ये ध्यान रखिएगा टोटल एक सौ बीस रुपये हम लोग यहाँ नहीं दिखाएंगे, यहाँ पे एक्स्ट्रा जो राशि बच रही है एप्लीकेशन मनी को छोड़ के, तो साठ रुपये जो बच रहे हैं बस उसे ही हम लोग कॉल इन एडवांस में दिखाएंगे। तो कितना हमें मिल रहा है यहाँ पर अट्ठारह हज़ार रुपये। ठीक है, तीन सौ अंश के धारक ने अट्ठारह हज़ार रुपये का भुगतान यानी कि अपनी पूरी राशि का भुगतान प्रार्थना पत्र के साथ ही कर दिया है। और शेयर एप्लीकेशन में हम लोग चार लाख अंशों पे साठ रुपये की दर से पैसा मांगे थे जो कि हमें मिल गया है। तो कितना मिला है, तो दो करोड़ चालीस लाख रुपए हमें मिले हैं, इतना हमें मिला है। तो टोटल कितना हो गया, दो करोड़ चालीस लाख अट्ठारह हज़ार रुपये, ये हम लोग दिखाएंगे। ठीक है, दो करोड़ चालीस लाख अट्ठारह हज़ार रुपये हमें टोटल जो है वो शेयर एप्लीकेशन के साथ मिले हैं। अब उसके बाद क्या करेंगे, इसे हम लोग शेयर कैपिटल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो हो जाएगा equity share application account debit to equity share capital account. अब क्योंकि प्रीमियम है तो to security premium reserve account भी कर देंगे। ठीक है, अमाउंट क्या जाएगा, तो देखिए प्री सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व कितना है, तो चार लाख अंशों पे दस रुपये की दर से प्रीमियम था, यानी कितना था चालीस लाख रुपए। ठीक, और नॉर्मल जो शेयर अपनी शेयर कैपिटल का वैल्यू है वो कितना है, दो करोड़, तो वो दिखा देंगे। तो टोटल कितना हो गया शेयर एप्लीकेशन का, दो करोड़ चालीस लाख रुपए। ये अट्ठारह हज़ार रुपये जो कॉल इन एडवांस के, ये हमारा कहाँ एडजस्ट होगा, ये अलॉटमेंट के साथ एडजस्ट होगा, तो इसलिए उसे यहाँ पर हम लोग नहीं दिखाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि इक्विटी शेयर कैपिटल में सिर्फ और सिर्फ जो रियल शेयर एप्लीकेशन की वैल्यू होती है उसे ही दिखाते हैं। तो ये हो गया शेयर एप्लीकेशन का। अब आवंटन राशि की मांग की जाएगी, तो हो जाएगा equity share allotment account debit करेंगे to equity share capital account हो जाएगा। अब क्योंकि इस पर प्रीमियम भी मांगा गया है तो to security premium reserve account भी दिखाएंगे। ठीक है, कितना मांगा जाएगा, तो जो है कि चार लाख अंशों पे चार लाख अंशों पे पचास रुपये का जो है अलॉटमेंट नॉर्मली मांगा गया है और चार लाख अंशों पे दस रुपये का प्रीमियम, टोटल हो गया कितना, साठ रुपये। तो यहाँ पे कितना अमाउंट हो जाएगा आपका, हो जाएगा ये दो लाख रुपये, अरे सॉरी दो करोड़, और ये हो गया चालीस लाख, यानी कि टोटल कितना मांगा गया है, दो करोड़ चालीस लाख रुपए। ये हो गया शेयर अलॉटमेंट पे मांगी गई राशि, इतना मांगा गया है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, जितनी राशि में मिली होगी उसकी एंट्री करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन सौ अंशों का पैसा हमें पहले ही अलॉटमेंट का मिल चुका है और साथ में क्वेश्चन में आगे बोला है कि एक अंशधारी जिसके पास दो सौ अंश थे उसने अलॉटमेंट का भुगतान नहीं किया, यानी कॉल इन एडवांस का भी यहाँ पर एडजस्टमेंट करेंगे और साथ ही में कॉल इन अरियर भी यहाँ पर हमें दिखाना होगा। तो क्या हो जाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट करेंगे, <clears throat> call in arrear account debit करेंगे, यानी कि जो हमें पैसा नहीं मिला है, और कॉल इन एडवांस को एडजस्ट करेंगे, यानी कि जो हमें पहले से मिल चुका है, to equity share allotment account. ठीक, अब अमाउंट क्या दिखाएंगे, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली बात कितना मांग रहे हैं, तो दो करोड़ चालीस लाख मांगा गया है, तो यहाँ पे दिखा देंगे दो करोड़ चालीस लाख। ठीक, ये सिंपल सा हम दिखा दिए। एडवांस में हमें कितना मिला था, तो एडवांस में हमें अट्ठारह हज़ार रुपये मिले थे, तो अट्ठारह हज़ार रुपये कॉल इन एडवांस के सामने दिखा देंगे। कॉल इन अरियर में हमें कितना नहीं मिल रहा है, तो दो सौ अंशों पे हमें साठ रुपये की दर से भुगतान नहीं मिल रहा है, तो कितना हो गया, बारह हज़ार नहीं मिला, साठ रुपये मांगा गया अलॉटमेंट पे और दो सौ अंश के धारी ने नहीं दिया, यानी कि कितना नहीं दिया उसने, बारह हज़ार नहीं दिया। तो अब हमें एक्चुअल में कितनी राशि प्राप्त होगी, तो दो करोड़ चालीस लाख में से ये दोनों मिला के तीस हज़ार माइनस करेंगे तो कितना मिलेगा, दो करोड़ उनतालीस लाख सत्तर हज़ार रुपये। ठीक है, इतना हमें मिलेगा, ये अमाउंट दिखा देंगे, बस इतना ही हमें यहाँ पर अलॉटमेंट में दिखाना है। इसके बाद क्वेश्चन में बोला है कि जो दो सौ अंशों पे हमें पैसा नहीं मिला है उन अंशों को क्या किया गया है, जब्त कर लिया गया है, यानी कि उनका हरण कर लिया गया है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अंशों के हरण की एंट्री कर देंगे। तो एंट्री क्या हो जाएगी, equity share capital account debit कर देंगे, क्योंकि अलॉटमेंट पे पैसा नहीं मिला और अलॉटमेंट पे हमारा प्रीमियम भी था, तो इसलिए यहाँ पर सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट भी डेबिट होगा। ठीक, to equity share forfeiture account and to call in arrear. ठीक, ये दिखा देंगे, एंट्री कर देंगे हरण की। अमाउंट क्या दिखाएंगे, तो अमाउंट में सिंपल सा कॉल इन एरियर हमें कितना नहीं मिला है, तो बारह हज़ार नहीं मिला है, तो बारह हज़ार कॉल इन एरियर के सामने दिखा देंगे। इक्विटी शेयर कैपिटल में क्या दिखाएंगे, कितने अंश का हुआ है हरण, दो सौ अंशों का, और एक अंश की वैल्यू कितनी थी, सौ रुपये थे, तो इस हिसाब से शेयर कैपिटल के सामने कितना हो गया, बीस हज़ार। जिन दो सौ अंशों का हरण हुआ उस पर प्रीमियम की दर कितनी थी, दस रुपये की दर से प्रीमियम नहीं मिला, यानी कि दो हज़ार रुपये नहीं मिले हैं। तो मिले कितने हैं, तो उन दो सौ अंशों पर हमें पचास रुपये की दर से आवेदन राशि मिली। देखिए आवेदन राशि जो मिली है वो साठ रुपये जो है वो प्रीमियम को लेके, बट हमें यहाँ पर फॉरफीचर में हम लोग प्रीमियम का अमाउंट नहीं शो करते हैं, सिर्फ और सिर्फ जो नॉर्मल वैल्यू मांगी गई है उसे शो करते हैं। तो जो दो सौ अंशों का हरण हुआ है उन दो सौ अंशों पर हमें क्या हुआ था, आवेदन राशि प्राप्त हुई थी। तो आवेदन राशि जो प्राप्त हुई थी वो आवेदन राशि का रियल वैल्यू कितना था, पचास, तो पचास रुपये की दर से ही दिखाएंगे, तो कितना हो गया, दस हज़ार रुपये।
बस। और यहाँ पे भी आप ऐसे दिखा सकते हैं कि दो सौ अंशों पे साठ रुपये में नहीं मिला था, तो बारह हज़ार नहीं मिला था। बस ये सिंपल सी हरण की एंट्री हो गई। इसके बाद बोला है कि जिन अंशों का हरण हुआ है इन दो सौ अंशों का, इन्हें क्या किया गया है, बीस हज़ार में क्या किया है, पुनर्निर्गमित कर दिया गया। तो आप ये ध्यान दे सकते हैं कि बीस हज़ार के ही अंश हैं और इनको बीस हज़ार में ही निर्गमन किया गया है, ठीक है। यानी कि जो पुनर्निर्गमन हुआ है वो सम मूल्य पर हुआ है। तो एंट्री क्या हो जाएगी, bank account debit to equity share capital account. बस यहाँ पे शेयर फॉरफीचर या सिक्योरिटी प्रीमियम दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि सम मूल्य पर निर्गमन होता है तो सिंपल से entry bank account debit to share capital account करते हैं। बीस हज़ार में पूरा निर्गमन हुआ है, यानी कि दो सौ अंशों का निर्गमन सौ रुपये पे ही किया गया, जो उनका रियल वैल्यू है उसी पे। तो बस ये एंट्री हो गई। उसके बाद क्या करेंगे, सिंपल सा शेयर फॉरफीचर को, यानी कि इक्विटी शेयर फॉरफीचर को हम लोग कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफ़र कर देंगे। बस इतना करेंगे। अमाउंट क्या रहेगा, तो अमाउंट आपका फॉरफीचर का यहाँ पे कितना है, दस हज़ार है। दस हज़ार से फॉरफीचर क्रेडिट है, लेकिन डेबिट तो कहीं पे है नहीं, तो डेबिट में भी दस हज़ार यहाँ पे हम लोग ट्रांसफ़र करके दिखाएंगे। बस इतना ही हमें यहाँ पर जर्नल एंट्री करना था। तो I hope कि आपको ये अच्छा समझ में आएगा कि अधिकार अंश के निर्गमन में कोई भी बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, सेम वही प्रोसेस है जैसा हम लोग पहले से करते आए हैं। फिलहाल यहाँ पर ज़्यादा इसलिए दिक्कत हम लोग को नहीं हुआ क्योंकि एक अंश के बदले में एक अंश का निर्गमन, मतलब कि जितना अंश है अंशधारी के पास उतने ही अंश का उसको निर्गमन हुआ है, तो इसलिए इन अंशों का कैलकुलेशन नहीं करना पड़ा। बट कभी-कभी ऐसा होता है जैसे कि पाँच अंशधारी, पाँच अंश है जिस अंशधारी के पास, उसको सिर्फ और सिर्फ चार अंश दिए जाएंगे, ऐसा भी अनुपातिक आवंटन भी होता है। तो वहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत होती है। वो भी बस स्टार्टिंग में हमें अंश निकालने पड़ते हैं कि कितने अंश का निर्गमन हुआ है, फिर बाकी सारे प्रोसेस सेम ऐसे ही रहते हैं।